नमस्कार न्यूज बर्ल्ड इंडिया देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ सुमन पान जालोन में अवेद खनन परिवहन और और लोडिंग पर ही ए आर्टियो ने कानूरी कारवाई करते हुए करीब चार ट्रक पकड़ कर कोतवाली जालोन में दाखिल कराया है और आठ ट्रकों पर करीब 3 लाख रुपे का जुर्माना लगाया है और संबंधित मामले में जो जानकारी सामने आई है उसके मताबिक ए आर्टियो विने पांडे ने बुल्देंद खंड एक्सप्रेस वे पर कारवाई करते हुए साफ संकेत दिये है कि जनपत जालोन में अवेद खनन परिवहन और ओवर्लोडिंग बर्दाश नहीं किया जाएगा तो आपको बता दे कि जालोन से खबर है जहां पर कानूनी हंटर चलता हुआ साफ तोर पर नज़र आ रहा है और इसके साथ ही पुलिस परिशासन भी सकत होती हुई साफ तोर पर नज़र आ रही है आपको बता दे कि जालोन में कानूनी हंटर चला है जिसके तहत ही आठ ट्रकों पर तीन लाख रुपे का जुर्बाना लगाया गया है तो आपको बता दे जालोन से खबर है जहां पर पुलिस सतर्क और ओवर लोडिंग को लेकर लगातार सतर्क नज़र आ रही है और इसके साथ ही करीब चार ट्रक पकड़कर कोत वाली जालोन में दाखिल कराये गया है वहीं आट ट्रकों पर करीब तीन लाख रुपे का जुर्माना भी लगाया गया है यूपी के गोरतपुर में शादी समारों के दोरान एक मेरेज होल में जेवर से भरे बैग पर दो महिलाओं ने हाथ साप कर दिया और घटना मंगलवार रात की है लेकिन ये घटना स्पीसी टीवी में कैद हो गई और चार पहिया गारी से आई इन महिलाए जो महिला चोरों के बारे में जब पुलिस ने सुराग तलाश रही थी तब वहीं चार पहिया गारी के नंबर को भी ट्रेस करने का प्रियास किया जा रहा था और सर्याम हुई इस बारदात में लोग हैरान है और बताया जा रहा है कि चोरी की बारदात को अंजाम देने वाली महिलाओं ने जिस बैग पर हाद साप किया है उसमें 10 लाख रुपे के जीवर रखे हैं गोरगपुर के कोतवाली थाना छेतर के ही धंबाल महले की रहने वाले अब्दुल वाहब खान के छोटे बेटे नुमान खान की मंगलवार को शादी रही है और नुमान की बारात उनके घर से निकरकल कोतवाली थाना छेतर के सुमेर सागर के शिप्रा लोन पहुची थी और बारात पहुँचते ही परिवार के सभी लोग निका की रस्मों में व्यस्त हो गए और इस दोरान दूलहन को देने के लिए लड़के वाले ने जवेलरी निकाली थी और जेवरात से भरा बैग लेकर फरार हो गई ये महिलाय रात 11 बजे के करीब मैरिज होल में दाखिल होते हुए CCTV में कैद भी हो गई है कि महिलाय तीन से चार की संख्या में रही है और उनके गैंग में दो पुरुष भी शामिल दिखाई दे रहे हैं आपको बता दे कि CCTV में महिलाओं के आने पर और जाने पर फुटेज जो थी वो कैद हो चुकी है ये गैंग वकाइदा कार से आया था और चोरों के वापस जाते बक्त मैरिज हाउस से एक कार भी बाहर दिकली है जिसमें सभी बैठ कर फरार हो गए फिलहाल पुलिस चोरी करते वाले गैंग की तलाश कर रही है और आपको बता दे कि गोरिकपूर के ही S.P.C.T. कृष्ण कुमार विश्णोई ने बताया है कि कोटवाली थाना छेतर के शिर्पा अलोन में मंगलवार को रात को ही शादी समारों में आयरजन हो रहा था और पुलिस को सूझना मिली थी कि शादी समारों में दो महिलाए जेवर लेकर जो बैग था वो फरार हो गई है उन्होंने बताया कि महिलाओं ने जेवर से भरे बैग पर हाथ साप कर दिया है और इसके साथ ही बताया गया कि तहरीर के मताबिक उसमें तीन सेट हार और तीन सेट चूडी सोने के गूठी और बुंदे आदिस शामिल है और उन्होंने ये भी जानकारी दी है कि पुलिस की चोरी की होने की सूचना जब मिली थी तो उसके बाद पुलिस मौके पर पहुँची थी और पुलिस पसिसी टीवी के कई एंगल से महिलाओं की तलाश में अब जुट गई है और जल्द ही इस घटना का पुलिस खुलासा अब ही करेगी जनर्द गौरबपुर के थाना कोटवाली चेक्टन में एक शिप्रालान नाम की जगह है जहां पे एक साधी चल रही थी पुलिस को सूचना मेली कि उस साधी में दो महिला है वो एक डैक को लेके गायब हो गई है अब बाद में अपना तहीर के अनुशार य से रही हैं यह कुछाश्चा जन्पת अकांशीद जीलाहोने के धाते यहाँ पर स्वास्थ स्वाइव को बहतर बनाने के लिए क्नार्डा मिलिंडा फेंट सर गेस्ट वांडेशन की एक टीम स्वावस्थी के इकोना पहुंची जहां पर उसने इकोना अस्पताल पहुंच कर स्वास्ते सेवाओं की हकीकत जानने की कोशिश की आपको बता दे कि कनाइडा की टीम समुधाइक स्वास्ते केंद्र ने इकोना का निरिक्षन किया और निरिक्षन के दोरान टीम ने सभी वार्डो का ब्रमन् साथी मरीजों से अस्पताल की और से दी जा रही सुविधाओं की जानकारी दी है श्रावस्ति जनपत अकांशे जिला होने के नाते स्वास्ते सिवाओं को और बहतर बनाने के लिए कनाड़ा के ही टीम ने समुदाई के स्वास्ते केंद्र इकोना का निरेक्षन किया है और न अंगलवार को ही टीम समुदाई के स्वास्ते केंद्र इकोना पहुंची थी आपको बता दे कि टीम ने सभी वाडों का निरिक्षन और विवस्ता का जाइजा लिया और साथी मरीजों को मिल रही सुविधाओं के संबद में उनसे पूछताच भी की है इस दोरान एंजियो महिलाओं ने परशव कक्ष में गर्वती महिलाओं का हाल चाल लेते हुए तैनात महिला चिकेट्सक परतिभा शुकला से भी पूछताच कर जानकारी नी है इस दोरान टीम में आए सभी लोगों ने अलग-अलग बाडों में भरती जच्चा बच्चा का हाल जाना है और इसी खबर पर हमारे साथ इस्टावस्ते चे सब्सक्राइब है सुर्य परकास शुकला जुट चुके हैं सुर्य परकास जिस तरह से खबर सामने आई है कि टीम ने फेहल किया और जाईजा लिया है क्या कि ए जायाज्या पर जाया कि यह तो जो दो काउंटर पच्छे का पर सब्सक्राइब और आपरेशन रूम और आइस यू और जो बैड अस्थाफित कि एगए ते सियस्ती में उन सभी चीजों का बारी किसे निच्छल किया और वहां के जो सब्सक्राइब उसके बारे में वाप उफसे डाक्टरों से भी इसकी फरादी के बारे में इसने वालिए अर जह पर प्रवती महला उनको दी जाने वाली सब्सक्राइब उसके जा जा दिया और उसे जानकारी भी जैसिंधने क्या के साफ़ों ने क्या कुछ जानकारी दी है वहाँ पर मौझूद? अशुगधाय उपलब्ध हो रही है उनसे भी उनका जी में राकल किया जाया और स्वासुधा उपलब्ध कराया जाया है यह टीम कितने समय तक वहां पर मौजूद रही है और कितने देर तक इस पूरन इरेक्शन किया गया है सुर्य परकास बता जा रहा है कि टीम लगबग दो से तीन घंटे तक अस्पताल में भर मौजूद थी और सभी केंद्रों का सभी जिगों का उन्हें जाय जाय लिया वहां कि मतलब बहुन का भी नेचर किया इस तरीके बहुन बना हुआ है कि तरीके देर लोगों जो लोग मरी जा रहे हैं पिशेंडार है उनका इलाज की तरीके देखिया जा रहा है और लोगों को जो स्वास्ति उधाय होनी चाहिए बेहतर होनी चाहिए जो इसकी अस्ती पर मिलता है जिनको बाहर करें लाज ना कराने जाना पड़े इसके लिए भी उन्होंने तवाम स्टारी कीजि़ों का बार सभी झुद्र केना भी लिए जह जांगे जाहने जाएं भी म्धाश बहुत बहुत जूपिया मारी साट जुनने के लिए और हमचान करें बुलंद शहर के डीम चंदरप्रकार सरसिंग ने होचक रूप से ही पुर्व माधमिक विद्याले के ही धमिडा कीरत का निरिक्षन करते हुए अध्यापकों के समय में विद्यार्थियों के लिए ही विद्याले में आने बच्चों की दी जा रही शिक्षा मिडे मेल और की गुर्वक्ता कार्याले के सभी 19 पेरामीटर पर कराए गए कार्या को और इसके साथ ही साब सफाई आधी ववस्थाओं का उन्होंने जाइजा लिया है विद्याले में प्रधान चार्या के अगर बात करें तो प्रधान चार्या सहीत तरतीनों अधियापक उपस्थित प बच्चों को पढ़ने में कोई परिशानी ना हो और इसके साथ ही इतिहास और संस्कृत विशे के बारे में चंदर शेखर आजाग जासे महापुर्षों के जीवन परिजे के बारे में बच्चों को जानकारी देकर प्रिष्ट भूमी बना कर बच्चों को पढ़ाया जाए बच्चों के दिये गए मध्यान भोजन के बारे में बच्चों से जानकारी करने और इसके साथ ही बताया गया कि भोजन में दाल चावल दिया जाता है और रसुई का निरेक्षण करते हुए बनाए गए भोजन की गुर्वक्ता को भी परखा गया है honor कि नहीं पर हमारे प्रायमरी स्चूल में अ सब्चuyorum को सब्च पर ने हमारे च B jak सब्चूरा कि है सब्च्चिकल करते हैं और अप्षार फफिक्षर करने के लिए मैंने अबρώ प्रायमरी स्चूल की रत्पूर्त धम легल का नियरेक्षर भी है मैंने अभी अध्यापकों से अनुरोध भी किया जैसे संस्क्रिप्ट की पढ़ाई हो रही थी उसमें चंसे खराजाज जी के बारे में पढ़ाया रहा था मैंने उनको बताया जीवन परचे के बारे में सभी छात्रों को बताएं उत्तरपर्देश की राजनीती से जुड़ी सबसे बड़ी और लंबी खबर आपको बता दे कि अखलेश और शिवपाल के एक दूसरे के संबन्दों में चली आ रही खटास अब दूर हुई है दरसल सेपई में चाचा शिवपाल से मुलाकात करने अखलेश यादव उनके आवास पहुंची और मेंपूर लोकसभा सीट पर होने वाले उप चुनाओ में परतियाशी के तौर पर खड़ी उनकी पतनी डिमपल यादव के लिए चुनाओ परचार का आशिरवाद मांगनी और अखलेश यादव से शिवपाल से मुलाकात करने पहुंचे करीब 45 मिनट से ज्यादा चली इस मुलाकात में और चाचा भतीजे के बीच पुराने संबंधों में चली आ रही खटा सब दूर होती हुई साफ तोरपन नजर आ रही है समाजवादी पार्टी ने शिवपाल यादव को मेनपुरी लोक सभा चुनाओ को लेकर स्टार परचारक बनाया है और इस संबंध में ही पूरे घटना करम के बाद अखलेश और शिवपाल ने मीडिया से अपनी दूरिया है वो जो बनाया रखी है आपको बता देश इटावा से खरबर है जहाँ पर जानकारी सामने आ रही है कि शिवपाल और चाचा भतीजे की जो खटास थी वो दूर होती हुई साफ तर पर नतर आ रही है उत्तर पर देश की राजनीती से जोड़ी सबसे बड़ी और एहम खबर आपको बता रहे हैं जहाँ पर अखलेश और शिवपाल के एक दूसरे के संबधों में चली आ रही खटास अब दूर होती हुई धर्चरारी है सेफई में चाचा शिवपाल से मुलाकात करने अखलेश यादव उनके आवास पहुंचे थे और मेनपूरी लोकसबा सीट पर होने वले उपचुनाओं में परत्याश्ची के तौर पर ही उनकी पतनी डिमपल यादव के लिए उपचुनाओ परचार का अशिरवाद मांगन अखलेश यादव शिवपाल से मुलाकात करने पहुचे हुए थे और करीब 45 मिनट से ज़्यादा चली इस मुलाकात में चाचा भतीदे के बीच जो पुराने संबंधों में चली आ रही खटास थी वो दूर होती हुई नजर आ रही है बुलंद शहर के अनूप शहर थाने में तैनात पी आरडी के कपिल शर्मा नामक जवान ने होमगाड पी आरडी में भरती कराने के नाप पर आठ बेरोजगारों से लाखों की ठगी हुई है आपको बता दे कि पीडित लोगों ने कप्तान के दर्बार में नयाई की गुहार लगाई है और बेरोजगार ठगों की तरज पर सरकारी नौकरी लगवाने के नाम पर जन्पत में सरकारी करबचारी ने भी धंधा बनाया है बता कर धुखा धड़ी से आठ बेरोजगार शिक्षक युवकों से 30-30,000 रुपे एट लिये हैं और कहा कि आपकी नौकरी डेड़ महीने में लग जाएगी और बताया कि जब नौकरी समय सीमा में नहीं लगी तो हमने फोन कर जानकारी लेनी चाहिए तो उस कप्ल नाम के जवान में फोन पर हमें धंकित दे डाली और इस मामले की शिकाया जब हम लोगों ने अनूप शहर खाने में की कोई सुनवाई नहीं की गई और जब जाकर हमने जिला कप्तान स्वलोक कुमार के दरबार में नयाय की गुहार लगाई है और इस गुहार पर कप्तान साहब मे जाजकर करवाई का आश्वाशन दिया है तो आपको बता दे कि कपिल शर्मा ने PID विभाग यानि होमगाड सुरक्षा पुलिस में ही नौकली लगवाने के नाम पर गुमरा कर धोखा धड़ी किया है और आठ बिरुसगारों शिक्षकों यूपकों से ही 30,000 रुपे की एट जो है वो की है और इसके साथ है उसमें धमकी भी दी है कि नौकली डेड़ महीने में लग जाएगी अगर ऐसा नहीं हुआ जिसके बाद पीडित लोगों नहीं अब इसकी शिकायत करी तो उसके बाद धमकी भी दी गई है उन्होंने बिताया कि हमने फोन पर जानकारी लेनी चाहिए तो उसका पिल नाम के जवान ने फोन पर हमें धमकी दे डाली और इस मामले की शिकायत जब हम लोगों ने अनूप शहर ठाने में की तो उसके बाद कोई सुनवाई नहीं की गई और तब जाकर हमने जिला कप्तान स्लोक कुमार के दरवार में नयाई की गुहार लगाई है इस गुहार पर कप्तान साहब ने जाच कर कारवाई करने का बाश परशन भी दे दिया बुलन शहर के थाना चेतर गुला वठी की निवासी प्रेमिका की प्रेमी और उसके परिजरों ने लाठी टंडों से पीट कर हत्या को अन्जाम दिया है मृतका के भाई ने आरोपियों के खिलास और थाने में तहरीर देकर नामज़त कराया और घटना स्थल पर एस्पी सिटी सुरेंदर नाथ की बारी सहीत फोरेंसिंग टीम मौके पर पहुचिए और कुलिस ने शव को बरामत कर पोस्ट मार्टम के लिए भीज दिया है मृतका के भाई ने बताया है कि 15 नवंबर 2022 को मेरी बहन घर पर अकेली थी जिसके बाद आरोफियर ने क्रूर घटना को अंजाम दिया और शादी का जहासा देकर प्रेमी ने प्रेमी का से शारिरिक संबंध भी बनाए थी और S.P.C.T. सुरेंदर नाथ तिवारी न बताया कि पीडिता ने नवंबर 2021 में अपने साथ हुए दुशकर्म को लेकर आरोफियर प्रेमी के खिलाफ जान का खत्रा बताते हुए F.I.R. कराई थी फिलाल प्रेमी आरोपी सहीत आधा दर्जन के खिलाफ मामला दर्ज है तो आपको बुलंद शहर से खबर बता रहे हैं जहां पर प्रेमी और प्रेमी का के बीच विवाद का मामला सामने आ रहा है कि प्रेमी ने शादी का जहांसा देकर महिला के साथ दुशकर्म की वारदात को अंजाम दिया है और यह घट ना बुलंद शहर के थाना चेत्र गुलावठी की निवासी प्रेमी का की प्रेमी और उसके परिजनों ने लाठी डंडों से पीट कर हत्या को अंजाम दिया है आपको बता दे कि भलतका के भाई ने अब इस समय प्रेमी का की जो हत्या है वो कर दी गई है और मिर्तका के भाई ने आरोपियों के खिलाफ अब ठाने में ही नामजत करवाया है और घटा स्थर पर एक्पी सिटी सुरेंदर तीवारी सहीत फोरेंसिंग तीम मौके पर मिर्तका के भाई ने बताया है कि 15 नमंबर 2022 को मेरी बहन घर पर अखे ली थी और जिसके बाद आरोपियों ने कुरूर घटना को अंजाम दिया शादी का जहासा देकर प्रेमी ने प्रेमी का से शारिरिक संबंध बनाये थे स्पी सेटी सुरेंदर नाथ तीवारी ने बताया कि फिरिता ने नमंबर 2021 में अपने साथ हुए दुशकम को लेकर आरोपियों के खिलाफ जानकर खत्रा बताते हुए अपाईया भी दर्ज करवाई थी फिलाल प्रेमी आरोपियों सहित अलधा दर्जन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है और पुलिस मामले की जाच में अब जुट गई है मुलावटील में एक लड़की की मित्तु की सुचना आई है और वहां पर प्रेमीट और हमारे थाने की टीम सारे लोग पहुचे थे वहां बेश्चांगिन की गई तो पता चला कि लड़की द्वारा नॉम्बर 21 में एक मुद्मा करके खिलाफ कोयं कर आया गया था जिसमें लड़का जेल गया था और इसके खिला पारू पत्र लगा था लड़का जेसे बाहर आया है तो लड़की ने पुनाई का प्रात्ना पत्र भी 500 पर उंकदमा कायम किया था अमेठी के गोरी गंज थाना चेतर के हफोया गाउ में डीम के निर्देश पर अवेद खनन मिला है और परिशासन ने गाड़ियों को सीज करते हुए कारवाई की है बता दे आपको कि जेसीदी को सीज करते हुए ये कारवाई की गई है जिले में अवेद खनन पर खाना करते हुए बड़ी कारवाई की गई है आपको बता दे कि लगातार सूचना मिल रहे थी कि अवेद खनन के मामले सामने आ रहे हैं जिसके बाद पुलिस परिशाशन जो है वो हरकत में आई है और इसके साथी गाड़ियों को सीज भी कर दिया गया है और लगातार कारवाई पी जारी है आपको ये जानकारी दे कि दियम के आदेश पर ये सक्त कारवाई की जा रही है अवेद खनन को लेकर प्रिशाशन लगातार सक्त नजर आ रहा है जिसको लेकर अब कारवाई की जा रही है और खबर हम आपको बता रहे हैं अमेठी के गोरी गंज थाना छेतर के अफोया गाव से जहां पर DM के निर्देश पर अवेद खनन मिला था जिसके बाद परशासन ने गारियों को सीज करते हुए कारवाई की है बता दे आपको कि JCB को सीज करते हुए ये कारवाई की गई है जिले में अवेद खनन पर खाना पूर्थी होती हुई साफ दोर पर दिखाए देती है अधिकतर जगह पर खनन में परशासन लिफ्ट रहता है लेकिन यहां पर DM के आदेश पर बड़ी कारवाई की गई है और इसके साथ ही गारियों को सीज करते हुए ये बड़ी कारवाई की गई है श्रावस्ति के नेशनल हाईवे 730 पर ट्रेक्टर अनियंत्रित हो गया और बताया जा रहा है कि हाईवे किनारे मौजूद होटल में घुशते हुए ट्रेक्टर जो है वो अनियंत्रित हुआ था और खड़ी हुई दो बाइक और साइकल को इसने ट्रेक्टर नहीं रोन दिया है वही ट्रेक्टर की चपेट में आकर दो महिलाई भी चोटिल हुई है और लेकिन कोई बड़ी घटना होने से बाल-बाल बचगी है और आनन फानन में इस्थानीय लोगों ने महिलाओं को अस्पताल भेजा सूचना पर पहुंची पुलिस से ट्रेक्टर को कब अब कारवाई शुरू कर दी है तो आपको बता दे श्रावस्तिक से खबर है जहां पर ट्रेक्टर की चपेट में आकर दो महिलाएं खायल बताई जा रहे हैं और जिनने अस्पताल में भर्दे करवाया गया है वही आपको बता दे कि हाथसे के दोरान काफी संख्या में लो होटिल हुई है और इसके साथ ही मोटर साइकल पास में खड़ी साइकल को ट्रेक्टर ने टक्कर मारी है और वहीं पुलिस भी मौके पर पहुंची और मौके वार्दात पर पहुंचने के बाद थिती का जायजा लिया है और इसके साथ ही आपको बता दे कि लोगों की मौझूद होटल में घुसते हुए ये ट्रैक्टर अन्यंतरत हुआ था और खड़ी हुई दो बाइक और साइकल को ट्रैक्टर ने रोल दिया था वही ट्रैक्टर की चपेड में आकर दो महिलाएं भी चोटिल हुई है लेकिन कोई बड़ी घटना होने से बाल-बाल बच गया है और आनन्पान में स्थानियों लोगों ने महिलाओं को इस्पताल भेजा और जिसके बाद पुलिस ने ट्रैक्टर को कबजे में ले लिया है और आगे की कारवाई शुरू कर दी है प्रियागराज के कोखराज बाईपास के पास पुलिस ने गारी को पकड़ा है दरसल वाहन को साइड करा रहे तोल करमी को डी सी एम गारी ने टक्कर मारती है जिसके बाद गारी चौलक मौके से फरार हो गया वहीं आपको बता दे कि हाथसे में यूवक की मौत हो गई है दरसल बताया जा रहा है कि अस्पताल ले जाते समय यूवक की मौत हुई है और टोल करमी विरेंदर सिंग मौलरूप से फिरोजा बाद का रहने वालता सिल्सी टीवी फुटेज से पहचान कर आगे की जाच की जा रही है तो आपको बता दे प्रियागराज से खबर है जहां पर टोल करमी की एक्सिडेंट हुआ है जिसके बाद आपको बता दे कि प्रियागराज के कोखराज बाइपास के पास पुलिस ने गाड़ी को पकड़ा है दरसल वाहन को साइड करा रहे टोल करमी को डी सीम ग मुल्रोप से ही फिरोजा बात का रहने वाला था और CCTV फोटेज से पहचांग कर आगे की जाच की जा रही है तो आपको बता दे प्रयागरास से खबर है जहाँ पर तोल कर्मी की एक्सिडेंट से मौत हुई की खबर सामने आ रही है बताया जा रहा है कि गारी ने जो है वो टक्कर मारी थी और जिसके बाद एक्सिडेंट में ही तोल कर्मी की मौत हो गई है बड़ी लापरवाही सामने आई है जहां पर आपको बता दे की हाथसे में जो DCM की गारी ने ही टक्कर मारी है तो बड़ी जानकरी आपको बता रहे हैं जहां पर प्रयागरास से DCM की गारी ने तोल कर्मी को टक्कर मारी है और हाथसे में अस्पताल लिजाते हुए पीडित की मौत हो गई है वहीं पीडित के परीजनों का रोरकर बुरा हाल है और लगातार नियाई की गुहार लगाई चा रही है पुलिस कर्मी जो है वहाँ मौके पर पहुंचे और इसके साथ ही बताया जा रहा है कि जिसके बाद से ही गाड़ी चालक मौके से फरार हो गया और हाथसे में यूवक की मौत हो गई है और ये भी जानकारी सामने आ रही है कि अस्पताल लिजाते समय यूवक की मौत हुई है टोल कर्मी विरेंदर सिंग मूल रूप से ही फिरोजाबाग का रहने वाला बताया जा रहा है और सिसी टीवी फोटेज में पूरी घटना कैद हो चुकी है आपको बता दे कि तस्वीर जो आप देख रहे हैं प्रयाग राज से सामने आ रही है जहां पर टोल कर्मी की एक्सिडेंट के दोरान मौत हो गई है और ये जानकारी सामने आ रही है कि DCM गाड़ी ने यूवक सर टोल कर्मी को घायल किया और जिसके बाद अस्पताल लिजाते समय उसकी मौत हो गई है बहीं मिर्तक के परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है और लगातार सरकार से व्याय की गुहार लगा रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि उन्हें इंसाब दिया जाए और इसके साथ ही आरोपी फरार बताया जा रहा है पुलिस मामले की जास में फिलाहल जूटी हुई जारी है आप देखते रहिए न्यूज वाल्ट इंडिया